हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Windows 11 में OneDrive में Error Code आता होगा 0x8004dedc। इस तरह से आपके केस में भी एरर आता होगा या नहीं तो OneDrive साइन इन नहीं हो पाता होगा, तो इस तरह का एरर आता है, तो इसको कैसे fix करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे लेफ्ट साइड में दिख जाएगा ऐप, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा ऐप एंड फीचर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा ऐप लिस्ट के नीचे ऐप सर्च करने के लिए, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टैप कर देना है OneDrive. OneDrive टैप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा microsoft OneDrive. इसके आगे आप देखेंगे तो यहाँ पे थ्री डॉट होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा अनइंस्टॉल, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं फिर से इस तरह से विंडो आएगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे अनइंस्टॉल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यूजर कंट्रोलर पैनल ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं यह अनइंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अनइंस्टॉल कंप्लीट होने के बाद यहाँ से यह हट जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको क्या करना है, सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है। जरूर आप सिस्टम को रीस्टार्ट कर लीजिएगा। रीस्टार्ट होने के बाद आपको क्या करना है, कोई भी ब्राउजर आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में जाना है। डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद आपको क्या करना है, वहाँ पे एक लिंक मिलेगा, उस लिंक को आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आके आपको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद इस तरह से लिंक पेस्ट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से ये वेबसाइट ओपन हो जाएगा microsoft का। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा करंट वर्जन। इसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे दिख जाएगा लेटेस्ट रिलीज बिल्ड। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप जहाँ पे भी सेव करना चाहते हो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से EXE डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को डाउनलोड किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब आपको क्या करना है, इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आपके केस में भी यूजर कंट्रोलर पैनल ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं यह इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा।
इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद ये विंडो क्लोज हो जाएगा। अब यदि आप इस exe को कहीं और सेव करके रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं, या नहीं तो आप यहाँ से इसको डिलीट करना चाहते हैं तो इसको आप डिलीट भी कर सकते हैं। अब आपको ओपन करके चेक कर लेना है। ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है OneDrive. OneDrive टाइप करते हैं, यहाँ पे आपको दिख जाएगा OneDrive, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं, इस तरह से विंडो ओपन हो गया। आप देख रहे हैं विदाउट कोई एरर ये ओपन हो चुका है। तो इस तरह से आपके केस में भी OneDrive का जो भी एरर होगा वो एरर fix हो जाएगा। अब आप यहाँ से साइन इन करके इसको यूज कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.